नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। सपा प्रमुख AKHILESH YADAV अक्सर पीडीए यानी कि पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यकों का राग अलापते हुए नजर आते हैं और ये साबित करने में लगे रहते हैं कि वो एकमात्र ऐसे नेता हैं जो पिछड़े, दलितों और अल्पसंख्यकों की बात करते हैं। लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही है, जिसे सामने रखा है यूपी के मुख्यमंत्री yogiadityanath ने। CM YOGI ने अपनी चुप्पी तोड़ते हुए bjp के OBC के कार्य समिति के बैठक में जो बातें कही, उसने AKHILESH YADAV के सारे दावों की धज्जियां उड़ा दी है। इसके साथ ही सपा की यादव परस्त राजनीति की भी पोल खोलकर रख दी है, जिसके बाद से ही AKHILESH YADAV मुंह छुपाते फिर रहे हैं। योगी के दावों ने सपा प्रमुख को मुंह छुपाने पर मजबूर कर दिया है। देखिए खास रिपोर्ट। योगी ने उड़ाई AKHILESH की धज्जियां, सपा की यादव राजनीति पर किया बड़ा हमला, AKHILESH YADAV को बताया माफियाओं का सरदार, पोल खुलते ही OBC ने थामा bjp का हाथ। CM YOGI OBC समुदाय को संबोधित करते हुए जमकर दहाड़े और सपा प्रमुख AKHILESH YADAV की लंका लगा दी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogiadityanath ने अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि OBC समाज में Hanuman Ji की ताकत बताते हुए कहा कि इनको बस एक बार याद दिलाने की जरूरत है, उसके पास रावण की लंका दहन होने में समय नहीं लगेगा। CM YOGI OBC समुदाय को संबोधित करते हुए जमकर दहाड़े और सपा प्रमुख AKHILESH YADAV की लंका लगा दी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogiadityanath ने अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि OBC समाज में Hanuman Ji की ताकत बताते हुए कहा कि इनको बस एक बार याद दिलाने की जरूरत है, उसके बाद रावण की लंका दहन होने में समय नहीं लगेगा। योगी ने सोमवार को Bharatiya Janata Party BJP OBC Morcha की प्रदेश कार्य समिति बैठक में यह बात कही। लखनऊ में चल रही मोर्चा की बैठक को डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक ने भी संबोधित किया। योगी के आने से पहले दोनों उप मुख्यमंत्री अपने भाषण के बाद निकल चुके थे। इसके बाद योगी ने कहा कि विपक्ष ने पिछड़ी जातियों को गुमराह किया, माफिया को संरक्षण देने वाले और पीडीए का नारा देने वाले राजू पाल, उमेश पाल, कृष्णानंद राय और उनके साथ मरने वाले रमेश पटेल और रमेश यादव की हत्या के समय कहां थे? क्या वे OBC समाज से नहीं थे? राजू पाल और उमेश पाल की प्रयागराज में जिस माफिया ने हत्या की थी, उस माफिया को गले से किसने लगाया था, इसे सब जानते हैं। उन्होंने कहा कि सपा ने माफिया को गले से लगाकर प्रदेश को अराजकता गुंडागर्दी और दंगों की आग में झोंकने का काम किया है। CM YOGI ने कहा कि जब कोई समाज अपने स्वयं का बोध खोता है तो पहचान का संकट खड़ा हो जाता है। ऐसा ही षड्यंत्र इस समाज के साथ हुआ। जो समाज अपने बल, अपनी बुद्धि और अपने पौरुष से भारत को सोने की चिड़िया बनाने और समृद्ध बनाने का जज्बा रखता है, उसको आपस में लड़ाकर पहचान का संकट पैदा कर दिया गया। वो ताकतें जानती थी कि अगर ये समाज ऐसे ही पौरुष से भरपूर रहा तो भारत का कोई बाल बांका नहीं कर पाएगा। इसीलिए उन्होंने इस समाज को आपस में लड़ा दिया। विदेशी ताकतें जो काम करती थी वही कार्य आज सेकुलर कहलाने वाले दल कर रहे हैं। बीते लोकसभा चुनाव में आपने देखा कि कैसे जाति के नाम पर लोगों को आपस में लड़ाने का प्रयास किया गया था। CM YOGI यही नहीं रुके। CM YOGI ने कहा कि जिन लोगों ने OBC समाज की नौकरियों में डकैती डाली, जिन लोगों ने युवाओं का रोजगार छीना और जिन लोगों ने प्रदेश के सामने पहचान का संकट खड़ा किया, वे लोग आज समाज में फूट डालो और राज करो की राजनीति कर रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि सपा ने OBC समाज के लोगों का रोजगार छीना, वहीं भाजपा ने इस समाज के लोगों को रोजगार उपलब्ध कराया। CM YOGI ने कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार किसानों और बटाईदारों को मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना बीमा के तहत पांच लाख रुपए की धनराशि उपलब्ध करा रही है। योगी ने आगे यह भी कहा कि कृषि सेक्टर से जुड़े हुए ज्यादातर लोग OBC समुदाय से संबंध रखते हैं। CM YOGI ने कहा कि जब समाज विभाजित था तब अयोध्या में प्रभु श्री राम, मथुरा में भगवान कृष्ण और काशी में महादेव का मंदिर अपवित्र हुआ। OBC समाज सबसे अधिक गौ सेवा करता है, उनसे गायों को छीनकर कसाईयों के हवाले किया जाने लगा, गौकसी होने लगी, आपकी आस्था के साथ खिलवाड़ होने लगा। उन्होंने कहा कि विपक्षी दल अयोध्या, मथुरा, काशी, कांवड़ यात्रा, श्री कृष्ण जन्माष्टमी, होली, दीपावली, पर्व त्योहार, दंगों और माफिया राज पर बात नहीं करेंगे। CM YOGI ने कहा कि ये लोग जाति के नाम पर आपको लड़ाने का कार्य करेंगे। इसके लिए इन्होंने स्मार्टफोन और सोशल मीडिया को हथियार बनाया है, जिसके माध्यम से ये झूठे तथ्यों को फैला रहे हैं। इसलिए इनसे सावधान रहने की आवश्यकता है। योगी यही नहीं रुके, उन्होंने कहा कि डबल इंजन की सरकार OBC के हितों का संरक्षण करने के लिए प्रतिबद्ध है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बनाने के लिए संकल्पित हैं, जिससे हम सभी को जुड़ने की आवश्यकता है। साथ ही विकसित भारत के संकल्प को साकार करना है। कार्यक्रम में OBC मोर्चा के राष्ट्रीय महामंत्री संगम लाल गुप्ता, प्रदेश अध्यक्ष नरेंद्र कश्यप और प्रभारी राम प्रताप सिंह चौहान के साथ भारी संख्या में भाजपा कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। हिंदू विरोधी हैं AKHILESH और मायावती। योगी ने कांवड़ यात्रा का जिक्र करते हुए कहा कि इस समय पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कांवड़ यात्रा चल रही है। यही कांवड़ यात्रा सपा, बसपा, कांग्रेस की सरकारों में प्रतिबंधित थी, जबकि ये केवल शिव भक्तों की यात्रा पर ही निर्भर नहीं है, बल्कि रोजगार का भी माध्यम है। एक बार की कांवड़ यात्रा से वो हस्तशिल्पी वर्ष भर की आय प्राप्त कर सकते थे।
यादवों की पार्टी है सपा। योगी ने कहा कि सपा सरकार में छियासी एसडीएम की नियुक्ति हुई। छियासी में से छप्पन सिर्फ एक ही जाति के थे। वो लोग इस बात पर खामोश हो जाते हैं। CM YOGI ने कहा कि पिछले सात वर्षों में यूपी सरकार ने छह दशमलव पांच शून्य लाख सरकारी भर्ती की, जिसमें साठ फीसदी OBC समाज की भर्ती हुई। उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती में इसको लागू किया गया और वो लोग इस बात पर प्रश्न खड़ा करते हैं जो छियासी में से छप्पन एक ही समाज की भर्ती करते थे। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार में बेसिक शिक्षा में एक लाख पच्चीस हजार शिक्षकों की भर्ती हुई। CM YOGI ने कहा कि उनहत्तर हजार भर्ती में अगर सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण की बात की जाए तो अठारह हजार दो सौ OBC शिक्षकों की भर्ती होती, लेकिन OBC समाज के इकतीस हजार पांच सौ शिक्षकों की भर्ती की गई है। CM YOGI ने कहा कि विपक्षी दलों को इस बात की चिंता है कि OBC समाज के युवा अपने बुद्धि और विवेक के बल पर कैसे इतनी सीटें प्राप्त कर ले रहे हैं, इसलिए वह भर्ती को विवादित करने की साजिश रचते हैं। CM YOGI ने कहा कि कांग्रेस ने प्रदेश में साठ और सपा ने चार चार बार शासन किया, लेकिन इन दलों की सरकारों ने ओडीओपी के लिए कुछ नहीं किया। इतना ही नहीं, योगी ने महिलाओं की सुरक्षा को लेकर भी सपा पर निशाना साधा और राज्य में अपराध की घटनाओं के लिए उन्हें जिम्मेदार ठहराया।
इस दौरान उन्होंने पार्टी को उसके पूर्व प्रमुख की टिप्पणी भी याद दिलाई, जिन्होंने बलात्कार के मामले में आरोपी लड़के को फांसी ना दिए जाने की वकालत की थी। और ये बात शत प्रतिशत सत्य भी है कि सपा राज्य में लड़कियां शाम होते ही घरों से निकलने से डरती थी। मंचलों की तो छोड़ दो, खुद सपा के गुंडे ही लड़कियों को छेड़ा करते थे। महिला सुरक्षा से निपटने के लिए सरकार द्वारा उठाए गए कदमों पर प्रकाश डालते हुए योगी ने कहा कि यह भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार थी जिसने एंटी रोमियो स्क्वाड का गठन किया। यह सरकार महिला सुरक्षा के प्रति बहुत गंभीर है। जैसे यह सरकार बनी, हमने एंटी रोमियो स्क्वाड बनाए। जब हमने एंटी रोमियो स्क्वाड बनाए तो सबसे पहले समाजवादी पार्टी ने इसका विरोध किया था। महिलाओं के खिलाफ अपराध के ज्यादातर मामलों में समाजवादी पार्टी से जुड़े लोग किसी ना किसी तरह से जुड़े हुए हैं। वे उस पीढ़ी का प्रतिनिधित्व करते हैं जो कहती थी लड़के हैं, गलती हो जाती है। वे महिला सुरक्षा पर कैसे बोल सकते हैं? समाजवादी पार्टी खुद महिला सुरक्षा के लिए खतरा है। सरकार सतर्क है और हर बेटी और व्यापारी को सुरक्षा प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध है। यूपी विधानसभा में विपक्ष नेता माता प्रसाद पांडे का स्वागत करते हुए yogiadityanath ने कहा कि मैं आपको एलओपी के रूप में आपके चयन के लिए बधाई देता हूं। एक अलग विषय है कि आपने चाचा को गच्चा दे दिया। चाचा बेचारा हमेशा ऐसे ही मार खाता है, उनकी नियति ही ऐसी है क्योंकि भतीजा हमेशा डरा रहता है। इतना ही नहीं, हाल ही में मुहर्रम का त्योहार खत्म हुआ। इस दौरान भी योगी ने सपा और कांग्रेस की मुस्लिम परस्त राजनीति का भांडाफोड़ किया और उनकी पोल खोल कर रख दी। मुख्यमंत्री yogiadityanath ने कहा कि पहले की सरकारों में मुहर्रम के समय राज्य की सड़कें सूनी हो जाती थी, लेकिन आज मुहर्रम बीत जाता है और इसका किसी को पता भी नहीं चलता। मुख्यमंत्री ने कहा कि पहले तजिया के नाम पर घर तोड़े जाते थे, पीपल के पेड़ काटे जाते थे, लेकिन आज किसी गरीब की झोपड़ी नहीं हटाई जाती। आज के समय में कहा जाता है कि अगर त्योहार मनाना है तो नियमों के अंदर मना, नहीं तो अपने घर में बैठे रहो। योगी के आक्रामक रवैये को हम सब जानते हैं। योगी ने एक बार जो ठान लिया वो करके दिखाते हैं। ऐसे में जामवंत की तरह OBC को अपनी ताकत बताई है और सपा जैसे मौका परस्त पार्टियों से बचकर रहने की हिदायत दी है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।